अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। हिंदी में कुछ ऐसे शब्द हैं जिनमें किसी वाक्यांश या अनेक शब्दों का संपूर्ण भाव छिपा रहता है। इन शब्दों से भाषा में संक्षिप्तता, सौंदर्य, प्रवाह एवं रोचकता लाई जा सकती है। मछली पानी में तैरती है। मछली जलचर है। रामू की तबीयत खराब है। रामू बीमार है। प्रिया चित्र बनाती है। प्रिया चित्रकार है। जो शब्द अनेक शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं। जैसा कि आपने देखा, जलचर, बीमार और चित्रकार इसी बात को दर्शा रहे हैं। नीचे कुछ इस प्रकार के शब्द दिए गए हैं। अनेक शब्द, एक शब्द। जो पढ़ाता है अध्यापक, घोड़े पर सवारी करने वाला घुड़सवार, पक्षियों का घर घोंसला, जिसमें दया है दयालु, लालच करने वाला लालची, जिसकी चार भुजाएं हैं चतुर्भुज, जो क्षमा के योग्य ना हो, जिसके दस सिर हों दशानन, आंखों के सामने होने वाला प्रत्यक्ष, आंखों के सामने ना होने वाला अप्रत्यक्ष, दर्शन शास्त्र का ज्ञाता दार्शनिक, जिसके पार देखा जा सके पारदर्शक, जो देखा नहीं जा सकता अदृश्य, जो अक्षर जानता है साक्षर, जो संगीत जानता है संगीतज्ञ, जो नया आया हो नवागंतुक, जिसके आने की तिथि ना हो अतिथि, जिसके सर पर चंद्रमा हो चंद्रशेखर, जिसका इलाज न हो सके असाध्य, जहाँ अनाथ बच्चे रहते हों अनाथालय, चरित्र से गिरा हुआ चरित्रहीन, जो ईश्वर में विश्वास रखता हो आस्तिक, जो ईश्वर में विश्वास ना रखता हो नास्तिक, इंद्रियों को जीतने वाला जितेंद्रिय, जो कभी मरता ना हो अमर, जो कार्य कठिन हो दुष्कर, भविष्य में होने वाला भावी, मीठा बोलने वाला मृदुभाषी, पंद्रह दिन का समय पखवाड़ा, बहुत बोलने वाला वाचाल, जो थोड़ा खर्च करने वाला हो मितव्ययी, प्रतिवर्ष होने वाला वार्षिक, प्रतिमास होने वाला मासिक, सप्ताह में एक बार होने वाला साप्ताहिक, आलोचना के योग्य आलोच्य, प्रतिदिन होने वाला दैनिक, जिसका कोई आकार हो साकार, मांस खाने वाला मांसाहारी, जो स्मरण के योग्य है स्मरणीय, शाक भाजी खाने वाला शाकाहारी, दूर की सोचने वाला दूरदर्शी, जो किसी का पक्ष ना ले निष्पक्ष, जो कभी बूढ़ा ना हो अजर, पृथ्वी पर रहने वाला थलचर, जल में रहने वाला जलचर, नभ में विचरण करने वाला नभचर।
भाषण देने वाला, वक्ता, देखने वाला, दर्शक, जो बड़ा भाई हो, अग्रज, अभी अभी जन्मा हुआ, नवजात, जो छोटा भाई हो, अनुज, जो कठिनाई से मिले, दुर्लभ, जहाँ जाने में कठिनाई हो, दुर्गम, जिसका कोई आकार ना हो, निराकार, सुनने वाला, श्रोता, पढ़ने वाला, पाठक, दुख देने वाला, दुखद, द्रुत या तीव्र गमन करने वाला, द्रुतगामी, वह जिसकी सृष्टि दूर तक जाए, दूरदर्शी, जो सबको समान भाव से देखे, समदर्शी, अनुकरण करने योग्य, अनुकरणीय, जो दया रहित हो, निर्दयी, शीघ्र नष्ट होने वाला, नश्वर, गांव में रहने वाला, ग्रामीण। हमने सीखा, जो शब्द अनेक शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं। इन शब्दों से भाषा में संक्षिप्तता, सौंदर्य, प्रवाह एवं रोचकता लाई जा सकती है।